नमस्कार में उप्रिया बिहारी नियूस में आपका स्वागत है बिहार में अब तक चोरी के अतरंगी अन्दास को आपने जरूर देखा होगा जहां चोर बड़े से बड़े चोरी कर लेते हैं क्योंकि अक्सर या तो घरों में ताला बंध होता है या फिर बल्ग के प्रयोग से चोरी को अंजाम दिया जाता है लेकिन चोरों की चोरी का होनर उस वक्त देखने लाइक होता है जो बिहार के सरकारी करणचारियों के नाक के नीचे से ये लोग चोरी कर लेते हैं जिसकी सबसे ज्यादा शुकायत विहार में बिजले विभाग में देखने को मिलती है। हाली में जारी के गयांकडे दो बेहधी चौकाने वाले हैं। विहार के 17 जिलो में अब तक 7.18 करोड रुपे बिजली चोरी हो चुके है। इस लिस्ट में सबसे पहले पटना है। उब्भोगताओं के परिसर में बिजले की सप्लाई बंद है। उब्भोगताओं के परिसर की लगातार निक्रानी करने का टास्क दिया गया है। उन्होंने कहा है कि बिजली चोरी में पकड़े जुआने वाले उब्भोगता जुर्माना जमा करने के बाद ही स्मार्ट प्रिपेड लगा कर कनेक्शन चालू करवा पाएंगे। सभी विद्युत कारेपालक अभियंता को निर्देश का अनुपालन सुनश्रित करने का आदेश दिया गया है। वहें जिन जिलों में बिजली के चोरी हुई है उसकी बात करें। और अंगाबाद 24,858,49 भागलपूर 5,825,30 लाग नालंदा 2,89,139,41 लाग सासाराम 3,681,70 लाग है। यानि कि पेसु के पुर्वी और पश्रिमी अंचल के साथ भागलपूर और मुंगेर अंचल में प्राथमी की कम हुई है। इन चारों सरकिलों में मीटर जाज की संख्या बढ़ाने का निर्देश भी दिया गया है। जाने से उपफवकताओं को बिजली का इस्तमाल करने के लिए पहले बिल देना पड़ता है। इस सरकार अपनी तरफ से हर संभव पहल करते हुए बिहार में बिजली चोरी की समस्या को कम करने में कामियाब रहेगी। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही तब तक के लिए धन्यवाद